जल्दी जल्दी जो बाकी राज्य हैं उसका भी अब रुख कर लेते हैं, क्योंकि uttarakhand हो, गोवा हो, Manipur हो, uttarakhand पर एक छोटा छोटा कमेंट आप तीनों से लेते हुए आगे बढ़ेंगे, क्योंकि uttarakhand में भी जब हम वोटिंग देखते हैं तो यहां पर भी पिछली बार से बराबर है, पैंसठ पॉइंट छह था, पैंसठ पॉइंट तीन है यहां पर भी।
बराबर है।
लेकिन वही जो मैं कह रही थी, इतने मुख्यमंत्री बदले bjp ने, इतने मुख्यमंत्री बदले कि बच्चों को नाम नहीं याद रह रहा है। अब वो धामी साहब के बारे में भी है कि वो क्या करें, लेकिन दूसरी तरफ हरीश रावत इतना लेट से पार्टी ने डिसाइड किया उनको प्रोजेक्ट करने का, सब तो क्या दिख रहा है वहां पे, किसका दिख रहा
तो उसका यह है ना कि एक तो जो एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर हो सकता था मुख्यमंत्री के खिलाफ, सरकार के खिलाफ, bjp ने उस वजह से ये एक्सरसाइज की कि वहां पर मुख्यमंत्री बदला गया, एक के बाद दूसरा बदला गया, दूसरे जो बदले गए उसका अलग कारण था, लेकिन फिर भी एक एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर वहां पर काम आया। और हरीश रावत जो अपने आप में ही इतना महत्वपूर्ण चेहरा है कि congress उनको जिताएगी कि नहीं जिताएगी,
बीच में तो वो राजनीति से संन्यास लेने तक की बात हरीश रावत की ओर से कही जा चुकी
congress के लिए बड़ा, हाँ तो बड़ा मुश्किल है।
है, उनको आर्म
थी।
वो तो जिस दिन
हाँ बिल्कुल, आगे करे
ट्विस्टिंग करनी पड़ी ताकि उनका नाम पार्टी घोषित करे।
आर्म ट्विस्टिंग करके वो वहां पर आए हैं और उसी से क्या वो जिता सकते हैं कि नहीं जिता सकते हैं। और फिर मैं कहता हूं कि पंजाब और उत्तर प्रदेश का चुनाव एग्जिट पोल के बाद तय कीजिए और
हाँ,
बाकी,
Manipur, गोवा और uttarakhand का चुनाव नतीजे आने के बाद तय कीजिए कि किसकी सरकार बनेगी।
अच्छा, इत, इतना इतना फंसा हुआ है क्या संजय जी, इतना फंसा हुआ है क्या uttarakhand?
लेकिन ठीक है, एक बार uttarakhand का संजय जी आपसे,
आ, नहीं, मेरी समझ से इतना फंसा हुआ नहीं है, लेकिन आम आमूमन हम ये देखते हैं कि बड़े राज्यों और छोटे राज्यों के चुनाव में थोड़ा अंतर होता है। जहां जितने छोटे राज्य होते हैं वहां कंस्टिट्यूएंसी छोटी होती है, छोटी का मतलब मतदाता कम संख्या में होते हैं, तो जीत हार का अंतर कम होता है। तो छोटे राज्यों में थोड़ी अनसर्टेनिटी ज्यादा होती है। uttarakhand में यूपी के मुकाबले अनसर्टेनिटी ज्यादा होगी और गोवा और Manipur की अगर हम बात करें तो वहां तो अनसर्टेनिटी और ज्यादा होगी। और मैं जब अनसर्टेनिटी कह रहा हूं इसका मतलब यह है कि हम जैसे पोलस्टर्स के लिए अनसर्टेनिटी ज्यादा होती है।
उसके पीछे की वजह क्या है? जी ठीक है सर, एक और सवाल है यहाँ पर, अगर देखा जाए मुख्यमंत्री बदलने का bjp को फायदा होगा या बहुत बड़ा नुकसान होगा, ये तो इंतजार करना होगा। लेकिन पहले त्रिवेंद्र सिंह रावत चार सालों तक वहां पर रहते हैं, तीरथ रावत को बनाया जाता है, इतने ऊटपटांग बयान देते हैं कि तीन महीने में उनकी छुट्टी कर दी जाती है। फिर बारी आ जाती है pushkar singh dhami की, बिल्कुल आखिरी मोमेंट पे उनको बैटिंग के लिए उतार दिया गया मैदान में कि जाइए भैया जिताइए आप uttarakhand. आपको लग रहा है, और उनकी ओर से ये कॉमन सिविल कोड का मामला भी लेकर आया गया था कि अगर मेरी सरकार बनी तो फिर uttarakhand में हम इसको लेकर आएंगे। आपको लग रहा है कि ये सब कुछ हिट करेगा?
हिजाब हिजाब ना आया uttarakhand से, धामी साहब की तरफ से धीरे से एक सिक्सर मारा गया। लेकिन अब आंकड़े आपके सामने टेलीविजन स्क्रीन पर आ रहे हैं, क्योंकि अब से कुछ ही देर बाद हमारे एग्जिट पोल्स के अनुमान आपके सामने आने शुरू हो जाएंगे। स्क्रीन पर अपनी नजर टिका लीजिए, क्योंकि राज्य दर राज्य किसको मिल रही है बढ़त, क्या कह रहे हैं हमारे अनुमान, इन सब पर हम चर्चा करेंगे और आपको बताएंगे कि अगर इस तरह के एग्जिट पोल और अनुमान आ रहे हैं तो उसके पीछे सबसे बड़ी वजह भी क्या है, क्योंकि हमने फैक्टर भी पूछा है। सबसे एक्सटेंसिव एग्जिट पोल हम करते हैं जिसमें यह भी सवाल होता है कि आपने किन वजहों से इस पार्टी के लिए वोट किया है, उससे आपको एक समरी मिलेगा, आपको ये समझ में आएगा कि अगर फलां पार्टी जीत रही है तो उसके पीछे की सबसे बड़ी वजह, सबसे बड़ा फैक्टर इस बार क्या रहा है। धामी साहब पर जो सवाल था, संजय जी,
नहीं, जैसे चित्रा क्रिकेट का एग्जाम्पल दे रही थी और कह रही थी कि एन वक्त पर एक बैट्समैन को उतारा गया। कभी कभी आपने देखा है नाइट बैट नाइट वॉचमैन भी आकर के सेंचुरी मार देता है। तो मुझे लगता है शायद uttarakhand में ऐसी कुछ गुंजाइश दिखती है। कम से कम पहले जो दो मुख्यमंत्री थे उनकी छवि अच्छी नहीं थी और अगर उनमें से कोई भी व्यक्ति मुख्यमंत्री बना होता तो bjp के लिए मुश्किलें और ज्यादा होती। धामी
आपको लग रहा है कि pushkar singh dhami ने वहां पर जो नाराजगी थी उसको कम करने का काम किया bjp के लिए?
या फिर there is no alternative?
काफी काफी न्यूट्रलाइज किया है।
ऑल्टरनेटिव कहाँ था सर वहां पर? मतलब हरीश रावत को डगमगाते हुए पार्टी की तरफ से आप, आपको एक विकल्प भी तो अच्छा मिलना चाहिए ना।
नहीं, दोनों चीजें हैं अंजना। मुझे लगता है कि एक विकल्प, दूसरा विकल्प भी उनके पास नहीं था और विकल्प को प्रोजेक्ट नहीं किया congress ने टाइम पर।
हाँ।
और दूसरा, अगर विकल्प से उनकी तुलना न करें और धामी को स्टैंड अलोन देखने की कोशिश करें, उनकी छवि पहले के दो मुख्यमंत्रियों की छवि और उनके कामकाज पहले के दो मुख्यमंत्री के कामकाज से काफी बेहतर है, ऐसा मुझे लगता है जनता वहां की समझती है।
अग्निहोत्री जी,
मेरी राय थोड़ी भिन्न है। मुझे लगता है हरीश रावत की जो लोकप्रियता है पूरे uttarakhand में, पैन uttarakhand, वो pushkar singh dhami की नहीं है। पैन uttarakhand pushkar singh dhami एक अपने इलाके में तो लोकप्रिय हैं, और pushkar singh dhami का विरोध भारतीय जनता पार्टी के भीतर भी काफी है, और यहाँ तक खबरें आ रही हैं उनकी अपनी सीट भी फंसी हुई है, ये भी खबरें uttarakhand के लोग बता रहे हैं। तो मुझे लगता है कि मामला कांटे का है, इतनी आसानी से कोई निष्कर्ष निकालना मेरे लिए संभव नहीं है।
वो इतने लोकप्रिय आप बता रहे हैं कि congress के लिए हरीश रावत इतना बड़ा चेहरा, लेकिन उनको प्रोजेक्ट करने में क्या congress पार्टी ने देरी नहीं की?
वो तो congress की आदत है चित्रा जी, वो तो congress का स्वभाव है।
उनको दबाव बनाना पड़ा बहुत ज्यादा कि भैया बनाओ वरना मैं संन्यास ले लूंगा।
congress वो तो वो तो congress के भीतर जो है, congress के डी एन ए में है जो मौजूदा congress है, कि वो बड़ी देर कर दी जनाब आते आते, वो प्रोजेक्ट करते करते नहीं करा दी।
हाँ, देर की है या लग रहा है सही समय पर एंट्री करा दी थी?
एक तो पंजाब में उनको फंसाए रखा लंबे समय तक, और पंजाब से हम निकाल के लाए तो उनके वहां पर प्रीतम सिंह और वो तीन चार और जो वहां लोग जो प्रभारी देवेंद्र यादव, तो हरीश रावत को ये पोस्चर लेना पड़ा हाईकमान को बताने के लिए भाई हमको फ्री हैंड दीजिए, नहीं तो फिर हम चले।
हाँ बिल्कुल, खुद की गुटबाजी congress की। हम्म।